हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। पीएचडी के RAC interview का रिजल्ट आ चुका है। आप चाहो तो बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी के साइट में भी जाकर के देख सकते हो। कुछ सब्जेक्ट के रिजल्ट अभी डिक्लेयर नहीं हुए हैं तो वो पार्ट थर्ड में बनाऊंगी उनका वीडियो, जब भी रिजल्ट आ जाएगा। ये पार्ट टू रहेगा। पार्ट फर्स्ट में मैंने ज़्यादातर सब्जेक्ट का रिजल्ट का वीडियो बना दिया है और जो सब्जेक्ट अभी रिमेनिंग थे, है ना, क्योंकि ज़्यादा टाइमिंग का वीडियो बन रहा था, इस वजह से मैंने पार्ट टू कर दिया है। तो जो भी सब्जेक्ट बचे हुए हैं उन सब्जेक्ट का आप इससे देख लेना। और जिनका हो चुका है इंटरव्यू में क्वालिफाई हो चुका है उनको बधाइयाँ। जिनका नहीं हुआ, उन्हें लगता है कि हमारा इंटरव्यू बहुत अच्छा गया तो हमारा होना चाहिए, तो आप चाहो तो आरटीआई लगा सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं अपन वेब वेबसाइट में जा कर के। इन इन सब्जेक्ट का मैंने पार्ट फर्स्ट में वीडियो बना दिया है। पार्ट फर्स्ट आप चाहो तो वीडियो देख सकते हो, है ना। ये subject aquaculture, geology, botany, law, home science, chemistry, management study, commerce, mathematics, computer science, है ना, माइक्रो बायोलॉजी, एजुकेशन, इतने सब्जेक्ट का वीडियो बन चुका है। अब हम इस वीडियो में हम फिजिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स, स्टैटिक्स, इन्वायरमेंटल साइंस, यौगिक साइंस और जूलॉजी और जेनेटिक्स की बात करेंगे। और जो जिनका भी रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है उनका आप लोग पार्ट थर्ड में देख लेना। जब भी रिजल्ट आएगा तो इन सब्जेक्ट का बना दूंगी मैं, तो आप लोग देख लेना, ठीक है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं फिजिक्स का रिजल्ट। ये जो इन्फॉर्मेशन आप देख रहे हैं, है ना, ये इसमें यही है कि कितनी सीटें थी इसमें, कितने लोग प्रेजेंट थे और कितने लोगों का हुआ है सिलेक्शन और कितने लोग अब्सेंट थे, ठीक है ना। यहाँ पे रोल नंबर दिया गया है और ये नेम आप स्टूडेंट दिया गया है और कैटेगरी क्या है, मार्क्स कितने मिले RAC में आपको, सुपरवाइज़र कौन है, रिसर्च सेंटर है ना, क्या जो भी आपने लिया होगा रिसर्च सेंटर, या कि फिर वहाँ से भी मिल जाता है, बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी पे, पे भी मिल जाता है, वहाँ से भी आपको प्रोवाइड करा देते हैं, ठीक है ना। ये अपना नाम देखते जाओ और देखते जाओ कितने मिले आपको RAC में मार्क्स, ठीक है ना। जितने लोग भी इसमें क्वालिफाई हो चुके हैं वो उनको अब आगे क्या करना है वो मैं सारी इन्फॉर्मेशन बता दूंगी नेक्स्ट वीडियो में, है ना। ये पार्ट टू है, पार्ट थर्ड में जो भी रिमेनिंग सब सब्जेक्ट के बचे हुए हैं रिजल्ट उनको मैं बता दूंगी। ये इतने, इतने स्टूडेंट अब्सेंट थे, ठीक है ना, ये आप देख पा रहे होंगे। चलो अब हम देख लेते हैं दूसरा सब्जेक्ट। अब हम इलेक्ट्रॉनिक्स को देखेंगे, ठीक है। ये चलो, ये जो यहाँ पे आप इंफॉर्मेशन देख रहे हैं, कितने लोग अब्सेंट थे, क्या सीटें थी, कितने लोग अब्सेंट थे, है ना, और कितने लोग क्वालिफाई करा है, ये नेम है एंड रोल नंबर भी दिया गया है एंड कैटेगरी भी दी गई है और आपका RAC में कितने मार्क्स मिले ये भी मेंशन है और कि सुपरवाइज़र कौन है और आपका रिसर्च सेंटर क्या रहेगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, आप लोग देख लेना। RAC का था, सॉरी RAC का इलेक्ट्रॉनिक्स का था। लेते हैं स्टैटिक्स का।
ये ये आप जब देख, जो देख रहे हैं, ये पूरी लिस्ट है। इसमें कितने लोग अब्सेंट थे, कितने लोग प्रेजेंट थे, ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। और जो कि मुझे लगता है कि स्टैटिक्स में एक बंदा जो था जिसने क्वालिफाई करा था, है ना, और जो कि अब्सेंट है, मतलब नहीं नहीं नहीं, है ना, कितनी सीटें थी, present zero, absent one, allotted सीटें मेरिट मेरिट वाइज, यस कोई सीटें अलॉटेड नहीं हुई हैं क्योंकि एबसेंट थे, ठीक है। चलो अब हम देख लेंगे यौगिक साइंस का। ये यौगिक साइंस का है, इसमें सारी इन्फॉर्मेशन दी गई, कितने लोग थे, प्रेजेंट थे, कितने लोगों ने इंटरव्यू दिया और कितने लोग एलिजिबल हैं, ठीक है ना। ये यहाँ पे नेम है, रोल नंबर है, आर ए सी का परसेंटेज है, कितने परसेंट मिले, सुपरवाइज़र कौन है, को सुपरवाइज़र कौन है, रिसर्च सेंटर क्या रहेगा आपका, सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है इसमें। आप लोग देख लेना अपना नाम। एक मिनट में धीरे धीरे करके स्क्रॉल कर रही हूँ, ठीक है, आप लोग देखते जाएँ अपना नाम, ठीक है। ये रहा आपका, किसका है ये? ये है यौगिक साइंस का। अब हम देखेंगे इन्वायरमेंटल साइंस का। ये यहाँ पे सीटों के बारे में बताया गया कितने सीटें थी, ठीक है, इन्वायरमेंटल साइंस में, और इतने लोगों का सिलेक्शन हुआ, कितने लोग अब्सेंट थे, प्रेजेंट थे, सारी इन्फॉर्मेशन है, रोल नंबर है, स्टूडेंट नेम है, कैटेगरी क्या है, परसेंटेज कितने हैं, है ना, सुपरवाइज़र कौन है, को सुपरवाइज़र कौन है, रिसर्च सेंटर क्या रहेगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है इसमें, ठीक है। चलो अब हम देखेंगे देखेंगे जेनेटिक्स को, ठीक है। जेनेटिक्स में कितने लोगों ने क्वालिफाई करा है, ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है कि कितनी सीटें अवेलेबल थी, कितने लोगों ने एडमिशन लिया, कितने लोगों कितने लोग अब्सेंट थे या प्रेजेंट थे, सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। रोल नंबर दिया गया, स्टूडेंट नेम दिया गया, कैटेगरी दी गई है, आरएसी में कितने परसेंट बने हैं, सुपरवाइज़र हैं, को सुपरवाइज़र कौन है, रिसर्च सेंटर क्या रहेगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, है ना। तो चलिए अब हम देख लेते हैं ये किसका था, जेनेटिक्स का। अब हम देखेंगे जूलॉजी का। ये देखिए, ये है पूरी इन्फॉर्मेशन कि कितने कितने सीटें थी, कितने लोग प्रेजेंट थे, कितने लोगों ने एग्ज़ाम क्वालिफाई करा है, सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है इसमें। और आप देख सकते हैं अपना name, roll number, students name, category क्या है, आरएसी में कितने परसेंट मिले आपको, सुपरवाइज़र कौन है, को सुपरवाइज़र कौन है, रिसर्च सेंटर क्या है, ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई। धीरे धीरे मैं करके स्क्रॉल करती जाऊँगी, आप लोग देखते जाना, ठीक है। और जो लोग अब्सेंट थे उनका भी नाम है, ठीक है, ये सारे लोग अब्सेंट थे, देखते जाएं आप लोग, ठीक है। अब जो भी रिजल्ट आएगा, जिनका रिजल्ट अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है, उसको मैं पार्ट थर्ड में बना दूँगी, तो आप लोग देखते रहना। Thank you.